जैए शिरी कृष्णा रादे रादे आप सबी भक्तों का हमारे चैनल हरी वचन में बहुत-बहुत स्वागत है तीस तारी को शिरी कृष्ण जनमस्तमी है और इस दिन के लिए आपको बहुत-बहुत शुपकाम नाए जैसा कि आप जानते हैं कि पूरे भारत वश्मे जनमस् ख्बाए जाती है इस दिन रत रखा जाता है उक्वास decor mant wahr को बहुत-अच्छे सेस जाय जाता है तो यस दिन सभी योग भगवां को तरह-ए रहके पकवान कभोग लगाते य और कई भक्त भगवान मां च्पपन्भूग च्पपन्भोग भगवानस सब्सक् resistor करते हैं तोस से दो qताइं मैं को चाहती हूं जब भगवाल किशन गोकूल में रहते थे अपनी यशोधा के साथ तब मा 6000 उन को आए पहर उनको भोजन कराती थी एक बार की बात है कि इंद्रदेव ने क्रोधित होकर गुस्ते में बहुत ज्यादा बारिश कर दी तब भगवान शिर्किशन ने गोवर्धन परवत को अपनी उगली पर उठा लिया और सभी लोग उस गोवर्धन परवत के नीचे आ गए तब इ साथ दिन तक अपने उगली पर उन्होंने उसे उठाए रखा जब साथ दिन बाद बारिश बंद हुए तब सभी लोग उस परवत के नीचे से बाहर आए और उन्हें इस बात का एसास हुआ कि एक आहा ने तो साथ दिन तक भोजन ही नहीं किया है तब माय शोदा को बहुत जब चपन तरह के पकवान बनाए और उनको जो है वो भोजन कराया तब ही से माना जाता है कि भगवान को चपन प्रकार के चपन बोग जो है लगाए जाते हैं और इसके पीछे कथा और भी है ऐसा कहा जाता है कि गोकुल में जो गोपिया थी तो उन्होंने जो है यह वरत के लिया हम बग्वान कोपने पती रूप में पाएंगे और उनको है इसके लिए उन्होंने यम नना नदी में इस्नान करें तब शिर्किशन जी ने उनको यह आश्वासन दिया कि आप जो भी चाहते हैं आपकी इच्छा पूर्ती होगी और इस वाद से खुशोकर गोपियों ने सबी गोपियों ने मिलकर चपन परकार के पत्वान बनाए और उनको भोजन कराया तब से ही यह भगवान को चपन परका इसमें अनाज, ड्राइफूट, दूद, दही, घी का ही भोग लगाया जाता है और इसको भी एक पारामपारिक धन से जो है लगाया जाता है जैसे कि सबसे पहले भगवान को दूद का भोग लगाया जाता है उसके बाद उन्हें बेसन, नमकीन भोजन जो भी हम बनाते हैं या जिस भी परकार की हम नमकीन चीजे बनाते हैं उनका भोग लगाया जाता है उसके बाद उन्हें मिठाई का भोग लगाया जाता है और मिठाई के बाद उन्हें ब्राइफूट और उसके बाद इलाइची चड़ाई जाती है तो इस परकार भगवान को 56 भोग अरपन कि वीडियो पसंद आई है तो लाइक और शेयर जरूर कीजेगा जैशिर किशना राधे राधे